तो हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है जावेज शेक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चेनल आकोट माजा दोस्तों हम आपके लिए आपोट की हर छोटी वड़ी अपडेट लाते रहते हैं और अभी हम सिरीज चला रहे हैं कि आकोट में जो गौवर्मेंट कंट्रक्शन हो रहे हैं जो बिरिज वगेरा बन रहे हैं आप आप आई बटन में देख सकते हैं मैंने और भी इससे पहले भी वीडियो दाली है रेल्वेस स्टेशन की आकोला रोट की बिरिज की आई बटन में आप देख सकते हैं तो आज हम आए हैं आकोट और हिवर खेड के बीच में जो बिरिज बन रहा है जो बड़ी इदगा है उसके पास आकोट में तो उसका कंस्ट्रक्शन हम आपको दिखाएंगे तो उसका कंस्ट्रक्शन कहां तक पहुचा है यह हम आपको दिखाएंगे तो चलिए वीडियो देखते हैं दोस्तों कंस्ट्रक्शन दिखाने से पहले यह एक कंटेनर है जो बेचना है आप इस पे मोबाइल नंबर देख सकते हो यह आपोट के अंदर है और बड़ी इदगा जहां है उसके साइड में यह है यह बेचना है इसका मोबाइल नंबर भी आप कॉंटेक कर सकते हो चली हम आ आकोट और अडगाओं या हिवरकेड आप कह लीजी आडगाओं आकोट हिवरकेड रोट पर पर पूल बन रहा है बड़ी इदगा के बाजू में यह उसका कंट्रक्शन है और बहुत जादा काम हो चुका है पीलर्स वगेरा खड़े हो चुके है और इसके उपर अभी आया ही है और देख सकते हैं आप यह काफी गहराई से इसको कुंकि यह यहां से बारिश में बहुत ज्यादा पानी इस यहां से बहता था और यह road बन हो जाया करता था और यह road बन हो जानी की वज़़े से फिर लोगों को यहां railway track का जो pull है वहाँ से आना जाना करना पड़ता था दोस्तों तो देखे दोस्तों यह pull बनने की वज़े से गाडियों को इस तरफ से diverge किया गया है और इधर इद्गा के सामने से जो एक pull है वहाँ से साड़ी गाडियां आना जाना कर रही है फिलाल देखे दोस्तों हम पहले वहाँ पर खड़े हुए थे और अभी हम यह दूसरी साइट से आया है आपको कंस्रक्शन दिखाने के लिए देखे वह जो यह जो नाला या नदी जो भी है इसमें से बहुत पानी जाया करता था बारिश के दिनों में और यह जो रोड है वो ब्लॉक हो जाया करता था और आखोट की गाड़िया आखोट में और इदर से अड़गाओ और हिवर खेड की गाड़ियां इस तरफ ही खड़ी हो जाया करती थी तो इसको देखते हुए यह पुल काफी उंचा बनाया गया है अब फ्यूचर में ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी यह देखिए इदर वाटर सप्ला है ऑफिस भी है यहाँ पर साइड में तो वहां से उसका भी पानी हमेशा शुरू रहता है जो फिल्टर वगेरा करते हैं और यह उसका लोहा ब्रिच का इसका कंट्रक्षण पर सामान रखा हुआ है देख सकते हैं बहुत सादय काम हो शुचा है और बहुत सारा भी होना बाकी है ये देखिए आप देख सकते हैं हम जूम करके आपको बता रहे हैं काफी उचे उचे बनाए गए है ये ब्रिज काफी उचा काम किया जा रहा है ये देखिए छोटा है लेकिन काफी उचा बनाया जा रहा है और इधर साइड में ईद गाह है तो लोगों को काफी दिक्कत होती थी इद की नमास के बाद जब पब्लिक बाहर निकला करती थी तो बहुत छोटा ये पुल था और दोनों साइड से गहरी नाला था तो उसमें कई हासा होने का डर था लेकिन अब काफी चोड़ा हो जाएगा ये रोड देखिए दोस्तों इंदर ये वाटर सप्लाय आफिस है यहां पर और यहां से इसका फिल्टर वगेरा का पानी भी दर आता रहता है और ये इनका कंस्ट्रक्शन का बार वगेरा रखे हुए लोगे के और ये रोड है आपोट से आता हुआ और ये पुल बन रहा है ये रोड हीवर खेड इनकारा वागेरा भी जाता है और एक प्रीज का काम दोस्तों आपको हमारी वीदियो कैसी लगी और ऐब भी विडियो गीमोरे आप्वाटப्स की वीदियों मिद आयद कर आजहें कि आपको आयदो को तो दोस्तो अब तक के लिए इतना ही अब मिलते हैं अगली वीडियो में तो सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और लाइक कीजिए हमारा चैनल आपोट माजा मैं आपका दोस्त जावेज शेक आपसे विदा लेता हूं नमस्कार